हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 15 अप्रैल 2019 और यह हमारी 128वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जिसे आप सॉल्व जरूर करें। ये प्रीवियस डे का एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में रेलवे ने कौन सा टोल फ्री नंबर जारी किया है? तो इसका सही ऑप्शन है 138। हाल ही में रेलवे ने 138 टोल फ्री नंबर जारी किया है। रेलवे ने यात्रियों की सुविधा को बेहतर करने के लिए यह नंबर जारी किया है। यात्री कोच में पानी की कमी, गंदगी होना, लाइट ना होना, एसी कूलिंग ठीक ना होना, इन सभी की कंप्लेंट आप इस नंबर पर कर सकते हैं। दोस्तों, इसी तरह रेलवे ने 182 नंबर भी सुरक्षा के लिए जारी किया था। तो दोस्तों, इतना आपको इन दोनों टोल फ्री नंबर्स के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चीन में कितने ऐप्स को हटाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 33,000। हाल ही में चीन में 33,000 ऐप्स को हटाया गया है। चीन सरकार ने इन ऐप्स को अवैध बताकर इन्हें हटा दिया है। ये ऐप पोर्न, जुआ, हिंसक और अवैध गेम से संबंधित थे। दोस्तों, चीन में अब तक 23 लाख से ज़्यादा वेबसाइट भी ब्लॉक कर दी गई हैं। दोस्तों, अब बात आई है चीन की, तो आपको मैप में चीन के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है चीन को दर्शाती है। चीन की राजधानी है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी और चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वैज्ञानिक शिव कुमार का निधन हुआ, ये किस संस्थान से जुड़े थे? तो इसका सही ऑप्शन है इसरो। हाल ही में शिव कुमार का निधन हुआ जो एक वैज्ञानिक थे और ये इसरो संस्थान से जुड़े थे। ये आईएसएसी के पूर्व निदेशक भी थे। इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। दोस्तों, ये इसरो के भास्कर, चंद्रयान, इनसैट जैसे बड़े प्रोजेक्ट में जुड़े थे। इसरो के बारे में बता दें, इसरो का full form Indian Space Research Organisation होता है। इसकी स्थापना 15 अगस्त 1969 में की गई थी। हेडक्वार्टर बेंगलुरु कर्नाटक में है और हेड हैं के सिवान। तो दोस्तों, इतना आपको इसरो के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस खिलाड़ी ने बॉक्सिंग वर्ल्ड कप में गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है मीना कुमारी। हाल ही में मीना कुमारी ने बॉक्सिंग वर्ल्ड कप में गोल्ड मेडल जीता है। दोस्तों, आपको बता दें, जर्मनी में आयोजित कॉलिन बॉक्सिंग वर्ल्ड कप में भारत ने 5 मेडल अब तक जीत चुका है। तो आपको इस वर्ल्ड कप के बारे में याद रखना है कि ये जर्मनी में आयोजित किया जा रहा है।
हाल ही में मुनव्वर सलीम का निधन हुआ, ये कहाँ के रहने वाले थे? तो इसका सही ऑप्शन है विदिशा। मुनव्वर सलीम विदिशा के रहने वाले थे। ये पूर्व राज्यसभा सदस्य भी रह चुके हैं, एसपी पार्टी के एक नेता थे। दोस्तों, MadhyaPradesh के सिरोंज से विधानसभा चुनाव भी लड़ चुके हैं ये। दोस्तों, अब बात आई है विदिशा की, तो आपको विदिशा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें। भोपाल संभाग का एक जिला है विदिशा। बेसनगर से विदिशा को जाना जाता है। गंजबासोदा में कृषि विश्वविद्यालय है। सर्वाधिक चने की फसल का उत्पादन MadhyaPradesh में विदिशा में ही होता है। दोस्तों, सम्राट अशोक सागर परियोजना जो हलाली नदी पर है, यह विदिशा में ही स्थित है। दोस्तों, आपको बता दें, उदयगिरी की गुफाएं भी विदिशा में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको विदिशा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संविधान बचाओ कार्यक्रम किस जिले में आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है खरगोन। हाल ही में खरगोन में संविधान बचाओ कार्यक्रम आयोजित किया गया है। अंबेडकर की जयंती पर अंबेडकर के जीवन से संबंधित संघर्ष के बारे में सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। दोस्तों, अब बात आई है खरगोन की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको खरगोन के बारे में बता दें। नवग्रह मंडल और महेश्वरी साड़ियों के लिए खरगोन को जाना जाता है। भारत का पहला मोबाइल बैंक खरगोन में शुरू किया गया था। MadhyaPradesh का सर्वाधिक मूंगफली का उत्पादन खरगोन में ही किया जाता है। कपास अनुसंधान केंद्र खरगोन में ही स्थित है। दोस्तों, मंडलेश्वर और महेश्वर जो दोनों नर्मदा नदी के किनारे स्थित हैं, ये इन दोनों शहरों को जुड़वा शहर भी कहा जाता है। तो दोस्तों, इतना आपको खरगोन जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में पुथांडू का त्योहार मनाया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है तमिलनाडु। तमिलनाडु में यह त्योहार मनाया जाता है। दोस्तों, यहाँ पर पुथांडू है, पुथांडू। इस त्योहार को तमिल नववर्ष का, तमिल नववर्ष भी कहा जाता है। दोस्तों, अब बात आई है तमिलनाडु की, तो आपको मैप में तमिलनाडु के बारे में बता दें। मैप में ये जगह तमिलनाडु को दर्शाती है। तमिलनाडु की स्थापना 26 जनवरी 1950 में की गई थी। गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं के पलानीस्वामी और तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। तो दोस्तों, इतना आपको तमिलनाडु के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, MadhyaPradesh के सातवें लोकायुक्त कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है एन के गुप्ता। एन के गुप्ता MadhyaPradesh के सातवें लोकायुक्त बने हैं। दोस्तों, 2017 से ये MadhyaPradesh के लोकायुक्त पद पर नियुक्त हैं। आपको बता दें, MadhyaPradesh के पहले लोकायुक्त थे पी वी दीक्षित। इन्हें 1982 में लोकायुक्त बनाया गया था MadhyaPradesh में। तो इतना आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी को मालवा की गंगा कहा जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है शिप्रा। शिप्रा नदी को मालवा की गंगा कहा जाता है। इस नदी का उद्गम स्थल इंदौर के ककरावड़ी में हुआ है। दोस्तों, यह एक सौ पंचानवे किलोमीटर लंबी नदी है। आपको बता दें, राजस्थान में चंबल नदी से मिलती है शिप्रा नदी। दोस्तों, आपको बता दें एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट, बेतवा नदी को MadhyaPradesh की गंगा कहा जाता है और शिप्रा नदी को मालवा की गंगा कहा जाता है। तो इन दोनों के बारे में आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अभ्यारण्य का नाम डुबरी अभ्यारण्य था? तो इसका सही ऑप्शन है संजय अभ्यारण्य। संजय राष्ट्रीय उद्यान का नाम डुबरी अभ्यारण्य था। दोस्तों, आपको बता दें इस अभ्यारण्य की स्थापना 1981 में की गई थी। यह सीधी और सिंगरौली जिले में पड़ता है। तो दोस्तों, इतना आपको संजय अभ्यारण्य के बारे में याद रखना है। इसे संजय राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कितने विभाग साथ मिलकर MadhyaPradesh में रोजगार के अवसर पैदा करेंगे? तो इसका सही ऑप्शन है 10 विभाग। MadhyaPradesh के 10 विभाग मिलकर रोजगार के अवसर पैदा करेंगे। लोक निर्माण विभाग सहित 10 विभाग युवाओं को प्रशिक्षण देंगे। इसके लिए युवाओं को पंजीयन कराना जरूरी होगा। उच्च शिक्षा विभाग, परिवहन विभाग, राजस्व विभाग, नगरीय प्रशासन विभाग, जल संसाधन विभाग जैसे 10 विभाग साथ मिलकर कार्य करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में दिव्यांगों को नृत्य सिखाने निःशुल्क शिविर लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है मुरैना। मुरैना में दिव्यांगजनों को नृत्य सिखाने निःशुल्क शिविर का आयोजन किया गया है। दोस्तों, एक माह का विशेष शिविर आयोजित किया जा रहा है। साथ ही नशा मुक्ति, रक्तदान, मतदान का भी संदेश इस शिविर में दिया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है मुरैना की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको मुरैना के बारे में बता दें। दोस्तों, मोरों की अधिकता के कारण इसका नाम मुरैना पड़ा है। चंबल, क्वारी, असन जिले में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियां हैं। आपको बता दें, मितावली का योगनी मंदिर यहीं पर स्थित है। नागाजी का मेला जो पोरसा में लगता है वह भी मुरैना में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको मुरैना जिले के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MadhyaPradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर देंगे। तो आज के लिए बस।